फाइनली एक फैशन डिग्री के साथ, फैशन जॉब के साथ, एक प्रोफेसर जॉब के साथ उनको बोला गया कि आप जो हेड ऑफ HR आप जा रही हैं, आपकी रिप्लेसमेंट लेंगी ये, ये ईमेल। मेरा सवाल है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और sports ministry of India, even Indian government से, कब तक आप ये सब कुछ अलाउ करोगे, कब तक ये चलता रहेगा इंडियन फुटबॉल और इंडिया फुटबॉल फेडरेशन पे? इंडिया में भाई फुटबॉल फैंस की कमी नहीं है, लोग फ्री में भी फुटबॉल जॉब्स करने को तैयार हैं, ऐसे लोगों को मैं जानता हूं। आज मैं इंडियन फुटबॉल फैंस और इंडियन स्पोर्ट्स फैंस को एक कहानी बताने वाला हूं और ये स्टोरी कोई काल्पनिक नहीं है जैसे मूवी में होती है, एक रियल स्टोरी है और आप लोगों का ओपिनियन मैं जानना चाहता हूं और उसके इस कहानी के एंड में मैं कुछ लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूं कि कब तक ऐसा चलता रहेगा इंडियन फुटबॉल में, कब आप इस चीज़ को ठीक करने वाले हैं। एक सीवी है मेरे हाथ में और सीवी आपकी स्क्रीन पे भी दिख रहा है और सीवी में आपके एक अच्छा सीवी है और कुछ क्वालिटीज़ और कुछ हाईलाइट पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ। इस सीवी में कहीं पे भी स्पोर्ट्स शब्द का मेंशन नहीं है, आप कंट्रोल एफ करके भी देख लेना, मैंने भी अपनी दो आंखें और दो चार आंखें प्लस लैपटॉप पे भी मैंने कंट्रोल एफ करके देखा, कोई स्पोर्ट्स शब्द का कोई मेंशन नहीं है, फुटबॉल शब्द का दूर दूर तक कोई मेंशन नहीं है, कोई हॉबी में नहीं, कोई एक्टिविटी में नहीं। और वैसे सीवी दमदार है, ठीक है, क्योंकि सीवी में आप देखोगे तो एमएससी की गई है टेक्सटाइल एंड क्लोथिंग में, बीएससी की गई है honours fabric and apparel science में, ट्वेल्थ में मेडिकल स्ट्रीम से सीबीएसई से ट्वेल्थ बोर्ड पास किया गया है, टेंथ सीबीएसई से किया गया है। उसके बाद आप देखोगे इतनी हाईली क्वालिफाइड यू नो लड़की हैं ये, इनका नाम आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। उसके बाद इन्होंने असिस्टेंट मर्चेंडाइज की तरह जॉब करी है, असिस्टेंट प्रोफेसर गेस्ट की तरह जॉब करी है, फिर असिस्टेंट प्रोफेसर बनी है ये डिपार्टमेंट ऑफ टेक्सटाइल आगरा में असिस्टेंट प्रोफेसर रही हैं ये, अमेठी यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर रही हैं ये, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में, फिर फैकल्टी, एज अ फैकल्टी काम किया उन्होंने आई डब्ल्यू पी अकेडमी में, फिर पीजीटी फैशन स्टडीज़ की उन्होंने करी हैं दून पब्लिक स्कूल में, असिस्टेंट प्रोफेसर रही हैं। उसके बाद lady Irwin university of college जहां वो खुद उन्होंने पढ़ाई की थी। इन सब जॉब में एक और चीज़ बहुत कॉमन है कि बहुत छोटे छोटे ड्यूरेशन में जॉब चेंजेस किए गए हैं। यू नो अक्टूबर में उन्होंने 2022 में ज्वाइन किया लेडी इरविन कॉलेज और 2023 में छोड़ दिया। अप्रैल 2022 में उन्होंने दून पब्लिक स्कूल ज्वाइन किया, जून 2022 में छोड़ दिया। अगस्त 2021 में ज्वाइन किया उन्होंने आई डब्ल्यू पी अकेडमी और जनवरी 2022 में छोड़ दी। जनवरी 2020 में उन्होंने ज्वाइन किया डिपार्टमेंट ऑफ एफ ए एस और मार्च में छोड़ दी। सेम उससे पहले उन्होंने मार्च में ज्वाइन किया था school of fashion technology Amity university, उन्होंने नवंबर में छोड़ दी। तो ड्यूरेशन बहुत छोटा है, पर ठीक है, हम कोई होते नहीं है जजमेंट करने वाले और हम यहाँ किसी और पर्पज़ के लिए। तो ये सीवी आप अगर पूरा स्टडी करोगे तो मेरा सवाल है सभी से, जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं और जितने लोग आगे देखेंगे, और मैं चाहता हूँ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, इसलिए मैंने कोशिश कर रहा हूँ ये पूरा वीडियो हिंदी में रखूँ तो ज़्यादा लोगों को समझ में आ सके। इंग्लिश सबटाइटल हम नीचे ऐड कर दिए हैं आप लोगों के लिए। इतनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में भी देखा कि कोई स्पोर्ट्स और कोई फुटबॉल का कोई मेंशन नहीं है और सीवी साइड में रख देते हैं। अब आते हैं कि क्यों मैं एक रैंडम सा सीवी उठा के आप लोगों के सामने आया हूं और इस सीरियस, इतने सीरियसली, इतने डार्क बैकग्राउंड में वीडियो बना रहा हूं। पॉइंट ये है कि इस सीवी के साथ किसी एक पर्सन को AIFF में हायर किया गया और अभी ही कुछ दिन, कुछ हफ्तों पहले, कुछ दिन पहले मैंने एक head of sports science AIFF के अंदर जो हायर्ड हुए थे, जो अनक्वालिफाइड थे, वो मुद्दा भी मैं सामने लेके आया with documents, with facts, highlight करने के लिए कि क्या सब कुछ चलता है All India Football Federation के अंदर, जहां जो स्पोर्ट्स कोड के अंदर आता है, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के अंदर आता है, साई के अंदर आता है। मेरा सवाल आज सीधे साई से है और स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री से है। मैं उनसे बोलता हूं कि उनको हर एक एम्प्लॉय का AIFF के अंदर ऑडिट करना चाहिए, इंडिपेंडेंट ऑडिट करना चाहिए, कितने क्वालिफाइड हैं, क्या काम करते हैं, कैसे आए हैं, वो सब कुछ उनको चेक करना चाहिए और उसके बाद उन्हीं को अलाउ करना चाहिए AIFF में जो क्वालिफाइड इनफ हैं। क्यों मैं बोल रहा हूं, अब आप आइए मेरे साथ एक टाइमलाइन में। कभी भी आप, मैं बोलूंगा कि बहुत सारे इंडियन फुटबॉल फैंस हैं जिन्होंने AIFF में बहुत जॉब अप्लाई करी है, वो जाके देखिए कि कभी उन्होंने बिना जॉब के, जब जॉब निकलती है तब अप्लाई करते तो कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। पर जिन मोहतरमा का मैंने आपको सीवी बताया, वो उन 29 नवंबर 2023 को उन्होंने ये सीवी AIFF को HR डिपार्टमेंट में ये सीवी फॉरवर्ड किया। आपकी स्क्रीन पे आपको ईमेल आ गया होगा जो उन्होंने सीवी भेजा है। आ, मैं आपको एक बार मैं भी खोल लेता हूँ अपने सामने, you know थोड़ा क्लियरिटी रहेगा। या to the HR AIFF, kindly consider my application for job opening in organization, PFA the resume for the same. उनतीस नवंबर को सीवी भेजा गया और आप देखिए AIFF कितना कॉम्पिटेंट है AIFF में कि एक रैंडम सीवी को एक दिन बाद less than 24 hours thirtieth you know twenty nine नवंबर को सीवी भेजा गया। और अब मैं रिप्लाई भी खोल लेता हूं, आपके सामने ही आ जाएगा, you know तुरंत अगले ही दिन वो रिप्लाई उन्होंने AIFF की तरफ से उनको रिप्लाई गया कि भैया थैंक यू वेरी मच। तीस नवंबर को रिप्लाई गया, thank you very much for applying the job, ये लीजिए आपका इंटरव्यू का लिंक और आपका अगले दिन एक दिसंबर को आपका इंटरव्यू होगा। अब आप इंटरव्यू में आप एक पॉइंट में और हाईलाइट करने वाला हूं, इंटरव्यू लेने वाले कौन लोग हैं, क्या क्या कमेटी बनाई गई इंटरव्यू लेने के लिए, ये तो देखिए आप कि फर्स्ट दिसंबर को इंटरव्यू शेड्यूल किया गया। और और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ईमेल में बोलूंगा एडिटर को हाईलाइट करने के लिए भी कि इंटरव्यू Vishaka और स्लैश कंपटीशन डिपार्टमेंट, और ये आप स्टोरी को याद रखना, वापस आएंगे इसकी तरफ। कंपटीशन डिपार्टमेंट को इंटरव्यू शेड्यूल किया गया और कौन इंप्लॉय हैं जो ये इंटरव्यू ले रहे हैं AIFF के, तीन सीनियर मोस्ट एम्प्लॉय इस टाइम पे AIFF में जो हैं, शांता जी हैं जो हेड ऑफ नेशनल टीम है, वो इंटरव्यू ले रही हैं, अनिल कामंत हैं जो हेड ऑफ इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स और कॉम्पिटिशन्स के हेड हैं, या फिर वो हैं इंटरव्यू में, और ऑफकोर्स उनका रहना बनता है, कंपटीशन डिपार्टमेंट का इंटरव्यू है जी। एंड अक्षय जो हेड ऑफ डोमेस्टिक टूर्नामेंट और कंपटीशन है वो इस इंटरव्यू में है। उन्होंने इंटरव्यू लिया 30 दिसंबर को, ठीक है, सॉरी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को उन्होंने इंटरव्यू लिया। अब आप देखिए कोई जॉब ओपनिंग नहीं है AIFF के अंदर, AIFF एक स्पोर्ट्स कोड के अंदर आती है, तभी बंदा हायर हो सकता है, वो जॉब ओपनिंग निकलती है। इंटरव्यू होने के बाद रातों रात 4 दिसंबर को एक जॉब पोस्ट की जाती है जिसमें लिखा था manager under 16 under 19 national team women's and men's. National team की जॉब है, इसलिए मैं मुद्दा बहुत सीरियसली उठा रहा हूं। एक जॉब बोली ओपनिंग हुई 4 दिसंबर को और 14 दिन की विंडो रखी गई, ठीक है जी, 14 दिन की विंडो रखी गई कि आपको इस जॉब के लिए 14 दिन की विंडो है, 4 लोगों को हायर करना था और उन 4 में से एक डिजर्विंग कैंडिडेट की जॉब ले गई जिनका ये इंटरव्यू पहले ही हो चुका था, मैच पहले ही खेल दिया गया, फिक्स कर दिया गया। 4 दिसंबर को जॉब निकली और 6 दिसंबर को उनको ऑफर लेटर प्रोवाइड कर दिया गया, जो मेरे हाथ में है, आपके स्क्रीन पे भी आ रहा है। 6 दिसंबर को, जबकि बोला गया था कि ट्वेंटियथ दिसंबर तक ये जॉब ओपनिंग है, वो भी आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, आपने देखा है। और 6 दिसंबर को उनको जॉब दी गई, तो उनको ज्वाइन तुरंत नहीं कराया गया, ज्वाइन कराया गया ट्वेंटियथ ऑफ दिसंबर को ही, क्योंकि तब तक तो जॉब ओपनिंग थी ना। ट्वेंटियथ दिसंबर को उनको बोला गया कि आप नेशनल टीम की मैनेजर एट AIFF बनेंगी और आप रिपोर्ट करेंगी head of department national team, ठीक है जी। 60,000 की सैलरी उनको बोला गया कि पर मंथ मिलेगी। अब आप देखिए, अब, अब स्टोरी बहुत, अ, पेस पकड़ने वाली है और काफी अब सीट बेल्ट मान लीजिए। और अब मैं पूछना चाहूंगा, देखो क्या होने वाला है। जब ट्वेंटियथ दिसंबर को उन्होंने नेशनल टीम डिपार्टमेंट उन्होंने ज्वाइन किया, अंडर 3 वीक उन्होंने बोल दिया अपने AIFF जो day to day office run करते हैं, जो ऑफिस में बैठते हैं, जो ऑफिस के इंचार्ज हैं, उनको बोला जाके कि भैया I can't cope up with the national team department, you know I can't work with these people, और all the people in the national team department are bad, ठीक है जी। तो ऐसा कुछ होता तो क्या आप पूरा डिपार्टमेंट चेंज करते हो या उस एम्प्लॉय से बात करते हो उसको बैड लग रहा है क्या है क्या नहीं है, बट पता नहीं जी क्या चीज है क्या है नहीं है। उनको बोलेगा कोई दिक्कत नहीं है, अब आप एक काम करो, नेशनल टीम डिपार्टमेंट का मन नहीं लग रहा है, मजा नहीं आ रहा, आप कंपटीशन डिपार्टमेंट में जाइए, आप वहां काम करिए। और आपको मैंने बोला था ना ईमेल पे ध्यान रखना, इंटरव्यू कंपटीशन डिपार्टमेंट के लिए हुआ था, ज्वाइनिंग नेशनल डिपार्टमेंट भी हुई है, पर फाइनली वो पहुंच गए जहां उनको पहुंचना था, कंपटीशन डिपार्टमेंट में। तो शायद जो इंटरव्यू हुआ, जिन लोगों ने इंटरव्यू लिया वही लोग हैं, तो शायद यहां वो टिक जाएंगे, आपको लगता है नहीं। कुछ ही घंटों में, लेस देन 24 आवर्स, वो गई हैं फिर से हाईएस्ट अथॉरिटी जो ऑफिस के अंदर है, डे टू डे अफेयर्स जो देखते हैं ऑफिस में, जो AIFF के हैं, उनके पास गई और बोला कि नहीं जी ये डिपार्टमेंट भी बहुत बुरा है, इनके साथ मेरा मन नहीं लग रहा काम करने में, I can't work with them. तो जो मैनेजमेंट ने बोला ठीक है जी, let us think and let us find out, को सोल्यूशन मिल जाता है। ये हो चुका है मिड जैन, ट्वेंटी दिसंबर में इन्होंने ज्वाइनिंग करी, 3 हफ्ते में उन्होंने नेशनल टीम डिपार्टमेंट को उन्होंने छोड़ा, कहीं अच्छे लोग नहीं है, मैं यहाँ काम नहीं करूंगी। फिर आया कंपटीशन डिपार्टमेंट, जहां उन्होंने मिड जैन ज्वाइन किया और लेस देन 24 आवर्स में छोड़ दिया। तो उसके बाद भैया जो हाईएस्ट रिप्रेजेंटेटिव है AIFF ऑफिस जो डे टू डे अफेयर देखते हैं, उन्होंने सॉल्यूशन निकाला और इनको बोला आप कोई नहीं, आप लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट में जाइए, आपका तो वैसे भी मतलब उन्होंने मन में बोला होगा सीवी तो वैसी भी नहीं है, जब आपको हम national team department job offer कर सकते थे, फिर कंपटीशन डिपार्टमेंट में, अब आप लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट जाओ, वहां तो टिकट ही बुक करनी थी, वहां तो आप काम कर ही लोगे। तो वहां भी सिर्फ वो 10 से 12 दिन रुकी मोहतरमा, और उन्होंने वहां भी फाइट हो गई उनसे, और फिर से उसके बाद गई अपने you know AIFF के जो हमारे डे टू डे अफेयर चलाते हैं, जो you know top management है AIFF के अंदर, कि भैया मैं लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट में भी लोग गंदे हैं, मैं यहाँ काम नहीं कर सकती हूँ, यू नो। एंड फिर क्या हुआ, फिर देखो आई मार्च का ड्यूरेशन था, हेड ऑफ HR AIFF में एक पोजीशन है एंड उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा था, फेब की बात है, और उन्होंने ऑफकोर्स वो डिस्कशन चल रहे थे उनके नए कॉन्ट्रैक्ट को लेके AIFF के साथ, और हेड ऑफ HR एक बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन होती है, और मैं आपको ये बताने वाला हूँ, आप देखिए क्या होने वाला है, एक स्टोरी अब ट्विस्ट लेने वाली है बहुत तगड़ी। तो उनको नया कॉन्ट्रैक्ट ना देने के बजाय, उनको नई replacement as a replacement hire ना करने के बजाय AIFF के जो टॉप बॉसेज हैं उन्होंने डिसाइड किया कि क्या फर्क पड़ता है जब हम यू नो हमारे यहाँ वैसे भी लोग रैंडमली हायर तो होते ही हैं, राइट। तो एक चीज हुई है उसमें, उन्होंने बोला हेड ऑफ HR को कि कोई नहीं आप जाइए, आपको हम नया कॉन्ट्रैक्ट नहीं देंगे। और जबकि अगर वो काम कर रही है एज HR क्वालिफाइड है, डिग्री है उनके पास, HR का एक्सपीरियंस है उनके पास, उसकी वैल्यू नहीं है। अप्रोच होनी चाहिए, आपकी अप्रोच क्या है उसकी ज्यादा वैल्यू है। और जो अप्रोच लगा के ये मोहतरमा AIFF के अंदर घुसी थी, इन तीन डिपार्टमेंट में भी उनको नहीं कोई मतलब वो सेटल नहीं हो पाई। फाइनली एक फैशन डिग्री के साथ, फैशन जॉब के साथ, एक प्रोफेशनल जॉब के साथ उनको बोला गया कि आप जो हेड ऑफ HR आप जा रही हैं, आपकी रिप्लेसमेंट लेंगी ये, ये ईमेल आपके स्क्रीन पे है जो हेड ऑफ द बॉसेस ने लिखा है, और उसमें बोला गया कि जो Vishaka जी हैं वो incharge manager of HR department बना दी जाएंगी, और HR डिपार्टमेंट बना दी जाएंगी तो आप समझिए हेड ऑफ HR और the most important department और the most sports federation of the India, maybe after you know BCCI in terms of जो भी चीज आप मान लो, चाहे रेवेन्यू मान लो, चाहे जो भी बजट्स मान लो, जो भी चीज मान लो, उसका एक हेड ऑफ HR उनको बना दिया गया। जब वो तीन डिपार्टमेंट में फाइट करती हुई आई हैं, कहीं उनको, अ, सेटलमेंट नहीं हो पाई, उसके बाद भी बावजूद AIFF के जो बॉसेज हैं उनको ये नहीं लगा कि मे बी यू नो हम बोलते हैं ना स्पोर्ट्स में मे बी इस प्लेयर में ही प्रॉब्लम है, यू नो आपके मिडफील्ड में प्रॉब्लम नहीं है, फॉरवर्ड में प्रॉब्लम नहीं है, डिफेंस में प्रॉब्लम नहीं है, या यू नो कई बार होता है कि भैया कोच कितने कोच बदलोगे आप, मे बी होता है कि टीम में ही प्रॉब्लम, मे बी इस प्लेयर में प्रॉब्लम नहीं, उन्होंने उसकी टीम फिर बदल दी। अब वो हेड ऑफ HR हैं AIFF के अंदर, जहां ऑफकोर्स उनको अब किसी को रिपोर्ट नहीं करना, तो और बहुत बढ़िया जॉब है भैया, कोई qualification नहीं उस जॉब के लिए, कोई डिग्री नहीं उस जॉब के लिए, बट हेड ऑफ HR बना दी गई है। मैंने जब ये स्पोर्ट्स साइंस वाला जो पिछले, अ, अ, यू नो सेक्रेटरी जनरल के अंडर केस हुआ था, वो मुद्दा हाईलाइट किया था, मैंने अपने live वीडियो में वो बोला था, वो वीडियो आप जाके जरूर देखना, उसमें भी हमने एक स्पोर्ट्स साइंस जो हायर हुए थे उनके ऊपर भी वो, वो भी अनक्वालिफाइड थे। यहाँ तो अनक्वालिफाइड, वो एटलीस्ट उनका डिग्री एक्सपायर्ड हुआ था, उन्होंने रिन्यू नहीं किया। यहाँ तो कोई qualification ही नहीं है जिस रोल में उन्हें डाला गया, ना फुटबॉल की कोई मेंशन उनके सीवी में, ना स्पोर्ट्स का कोई मेंशन, कैसे आपने नेशनल टीम डिपार्टमेंट को डाल दिया, उसके बाद आपने कंपटीशन डिपार्टमेंट को डाल दिया, उसके बाद आपने उनको लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट में डाला और HR में। क्या AIFF में सारे एम्प्लॉयज ऐसे ही हैं? इसलिए AIFF इतना इनकॉम्पिटेंट है, इसलिए AIFF में कुछ भी चीजें ढंग से नहीं हो पा रही हैं। मेरा सवाल है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और sports ministry of India, even Indian government से, आपको एक एक एम्प्लॉय का यहां पे you know जाके उनका, उनके डॉक्यूमेंट्स, उनका हायरिंग प्रोसेस, उनका सीवी आपको ऑडिट करना चाहिए इंडिपेंडेंट अथॉरिटी से। और मेरी रिक्वेस्ट है उस ऑडिट को पब्लिक करना चाहिए, कौन क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कितनी सैलरी उसको दी जा रही है और उसका क्वालिफिकेशन क्या है। क्योंकि AIFF में ये चीजें अब रोज रोज नई स्टोरी बाहर निकल के आ रही है और मैं कितनी और स्टोरी लेके आऊं। और आपको पास, आप स्पोर्ट्स कोड के अंदर आता है, आप जो डॉक्यूमेंट चाहे आप AIFF आपको देगा, आपको देखना चाहिए। ये एक और केस आफ्टर स्पोर्ट्स साइंटिस्ट के बाद जो भी वो भी अनक्वालिफाइड थे, उनको हायर किया गया नेशनल टीम की डिपार्टमेंट में ही, इंपॉर्टेंट पोजीशन में ही, head of sports science and medicine में। अब यहां पे नेशनल टीम डिपार्टमेंट में एक और पोजीशन बनाई गई किसी एक एक एक, एक, एक एम्प्लॉय के लिए जो क्वालिफाइड नहीं है, वहां उन्होंने लड़ाई झगड़े करके उनको हेड ऑफ कंपटीशन डिपार्टमेंट में डाला गया, वहां उन्होंने लड़ाई झगड़े किए, उसका उनको लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट में डाला गया, वहां भी उन्होंने कुछ काम नहीं किया, उसके बाद उनको हेड ऑफ HR बना दिया गया। आप सोच सकते हैं कि कैसे AIFF के अंदर चीजें चल रही है, किसका इंफ्लुएंस है भाई। मतलब आप बिना HR की डिग्री, बिना HR qualification के, बिना HR जॉब एक्सपीरियंस के आप AIFF all India football federation के अंडर जाके आप सीधे हेड ऑफ HR बन गए। मुझे भी बताइए और कोई बताइए, हम भी थोड़ा ऐसे कोशिश करें भैया, ऐसे अगर चल चल सकता है तो क्यों नहीं, हम भी आएंगे भैया हर जगह। मेरा सवाल है साई से, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री से, कब तक आप ये सब कुछ अलाउ करोगे, कब तक ये चलता रहेगा इंडियन फुटबॉल और इंडिया फुटबॉल फेडरेशन पे? इंडियन फुटबॉल फैंस के लिए एक और मेरा मे, मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे देख रहे हो प्लीज शेयर करो एंड प्लीज ट्विटर पे, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो सवाल मैं पूछ रहा हूं, ऑडिट AIFF हैशटैग होना चाहिए, एक एक एम्प्लॉय AIFF का ऑडिट होना चाहिए, उनके क्वालिफिकेशन का, उनकी डिग्रीज का, उनका जॉब प्रोफाइल का, उनकी जॉब स्किल्स का, क्या स्किल्स उनके पास है या नहीं, और वो एक्चुअली फुटबॉल पसंद करते भी नहीं करते हैं। इंडिया में भाई फुटबॉल फैंस की कमी नहीं है, लोग फ्री में भी फुटबॉल जॉब्स करने को तैयार हैं, ऐसे लोगों को मैं जानता हूं क्योंकि उन्होंने सिर्फ फुटबॉल में काम करना है, और फिर भी आप ऐसे लोगों को हायर कर रहे हो। मैं मिलूंगा आपसे फिर किसी, होप करता हूं ऐसे किसी और नौ वीडियो के साथ ना मिलूं, खुशखबरी के साथ मिलूं, अच्छे वीडियो के साथ मिलूं, बट मेरा काम है ऐसी चीजें हाईलाइट करना। प्लीज आप इसके, मैं चाहता हूं कि स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री और साई इसमें डिसीजन ले और वो डिसीजन पब्लिक करे, जो भी उनकी ऑडिट की रिपोर्ट होती है हमें भी बताएं। Thank you.